गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स वेलकम बैक टू अवर हिंदी क्लास बेटा ये है हमारी बुक हिंदी शितिज भाग एक नाइन्थ क्लास के लिए तो इसका आज हम गद्य पार्ट का पहला पार्ट स्टार्ट कर रहे हैं दो बैलों की कथा ये पार्ट एक कथा है जिसे श्री मुंसी प्रेमचंद जी ने लिखा है मुंसी प्रेमचंद जी सरस्रेस्ट कहानिकार थे उन्होंने 350 से भी ज़्यादा कहानिया लिखी है और उनकी ये जो कथा है ये भी बहुती परसीद कथा रही है इस कथा में मुख्य पात्र होते हैं होरी और उसके दो बैल हीरा मोती तो इस कथा में ये बताया गया है कि जानवर हैं जो उनके अंदर भी मुंसीय की तरह ही भामनाए होती हैं और सुतंतर्ता उनको भी प्रियर होती है तो उस सुतंतर्ता को पाने के लिए वो देखते हैं क्या करते हैं इस कथा को पढ़ने के बाद आपको पता चलेगा जानवरों में गधा सबसे बुद्धी ही समझा जाता है हम जब किसी आदमी को पढ़ले दर्जे का बेवकूफ कहना चाते हैं तो उसे गधा कहते हैं मतलब ये कि अगर किसी व्यक्ति को अगर हमें बेवकूफ कहना है तो उसको हम क्या कह देते हैं उसको गधा बोल देते हैं इसी से पता चल जाता है कि वो बेवकूफ है गधा सचमुच बेवकूफ है या उसके सीधे पन उसकी निरापद मतलब शुरक्षित शही शुनता मतलब सहन सीलता ने उसे यह पदवी दे दी है इसका निश्चे नहीं किया जा सकता गाएं सिंग मारती हैं ब्याई हुई गाएं तो अनायास मतलब अचानक ही सिहनी का रूप धारन कर लेती हैं कुट्टा भी बहुत गरीब जानवर है लेकिन कभी कभी उसे भी करोद आ ही जाता है किन्तु गधे को कभी करोद करते नहीं सुना ना देखा आपने देखा होगा कि कुट्टा तो करोद में आ जाता है और दूसरों को काट भी लेता है लेकिन गधे को हमने कभी करोद नहीं करते देखा उसके उपर हम भार लाद देते हैं वो ऐसे ही काम करता रहता है जितना चाहो गरीब को मारो चाहे जैसी खराब सड़ी हुई घास सामने डाल दो उसके चहरे पर कभी ऐसंतोस की छाया भी ने दिखाई देगी यह गधे की बात हो रही है वैसाक में चाहे एकात भार कुलेल कर लेता हो पर हमने तो उसे कभी खुश होते नहीं देखा उसके चेहरे पर एक स्थाई विशाद स्थाई रूप से चाया रहता है यानि कि जो गधे का चेहरा होता है उसके उपर हमेशा दुखी का दुखिपन का भाव रहता है सुख दुख हानी लाब किसी भी दशा में उसे बदलते नहीं देखा रिशियों मुनियों के जितने गुन हैं वे सभी उसमें प्राकास्टा को पहुँच गए हैं मतलब उसकी चरम सीमा तक पहुँच गए हैं पर आदमी उसे बेवकूफ कहता है इसको गधे को सद गुनों का इतना अनादर कहीं नहीं देखा कदाचित मतलब कभी भी सीधापन संसार के लिए उप्युक्त नहीं है देखिये नहीं भारत वासियों की अफरीका में क्या दुर्दशा हो रही है क्यों अमरीका में उन्हें गुसने नहीं दिया जाता बैचारे शराब नहीं पीते चार पैसे कूछ समय के लिए बचा कर रखते हैं जी तोड़ कर काम करते हैं किसी से लडाई जगडा नहीं करते चार बाते सुनकर गम खा जाते हैं और फिर भी बदनाम हैं ये सारी बातें भारत वासियों के बारे में कही गई हैं, इतने उनके अंदर गुन हैं, लेकिन फिर भी उन्हें जो है बड़े बड़े देशों में अच्छा क्यों नहीं समझा जाता है। कहा जाता है वे जीवन के आदर्स को नीचा करते हैं, अगर वे भी इट का जवा पत्थर से देना सीख जाते तो शायद सब्भे कहलाने लगते। जी बताया गया है, जिस अर्थ में हम गदे का परियोग करते हैं, कुछ उसी से मिलते जुलते अर्थ में बच्छिया के ताउ का भी परियोग करते हैं, कुछ लोग बैल को शायद बेवकुफों में सरस्रेस्ट कहेंगे मतलब सबसे ज़्यादा स्रेस्ट बेवकुफों में मगर हमारा विचार ऐसा नहीं है बैल कभी कभी मारता भी है कभी कभी अडियल बैल भी देखने में आता है और कई रीतियों से अपना ऐस ंतोष प्राकट करता है अतया उसका स्थान गदे से नीचा है जैनी कि गदे और बैल की तुलना की गई है तो बैल को गदे से थोड़ा नीचा ही बताया गया है जूरी कांची के दोनों बैलों के नाम थे हीरा और मोती दोनों पच्छाई जाती के थे, पिछड़ी जाती के थे देखने में सुन्दर, काम में छोकस, धील में उचे बहुत तीनों साथ रहते रहते दोनों में भाई चारा हो गया था दोनों आमने सामने या आसपास बैटे हुए एक दूसरे से मूख भाशा में विचार विनिमे करते थे मूख भाशा कौन सी होती है मूख भाशा होती है जब चुप चाप रहे के एक दूसरे के भाओं और विचारों को समझ ले एक दूसरे के मन की बात कैसे समझ जाता था हम नहीं कह सकते अवस्य ही उनमें कोई ऐसी गुप्त शक्ती थी गुप्त मतलब छुपी हुई जिससे जीवो में इस रिष्टता का दावा करने वाला मनुश्य वंचित है दोनों एक दूसरे को चाट करोर सूंग कर अपना प्रेम प्रकट करते कभी कभी दोनों सिंग भी मिला लिया करते थे विगरह के नाते से नहीं केवल विनोत के भाव से आत्मियता के भाव से आत्मियता मतलब अपने पन जैसे दोस्तों में घनिष्टता होते ही धोल धपा होने लगता है इसके बिना दोस्ती कुछ फुस फुसी कुछ हलकी सी रहती है यानि कि उसमें जोश नहीं रहता जिस पर ज्यादा विश्वास नहीं किया जा सकता जिस वक्त ये दोनों बैल हल या गाड़ी में जो दिये जाते और गर्दन हिला हिला कर चलते उस वक्त हर एक की यही चेस्टा होती थी कोशिश रहती थी कि ज्यादा से ज्यादा बोज मेरी ही गर्दन पर रहे दिन भर के बाद दोपहर या संध्या को दोनों खुलते तो एक दूसरे को चाट चाट कर अपनी थकान मिटा लिया करते कौन दोनों बैल हीरा और मोती नांद में खली भूसा पर जाने के बाद दोनों साथ उठते साथ नांद में मूँ डालते नांद होती है वो जिसमें उनका चारा डालते हैं खाने का और साथ ही बैठते थे एक मूँ हटा लेता तो दूसरा भी हटा लेता था यानि कि एक को अगर भूक ज़्यादा नहीं थी तो दूसरा भी ज़्यादा नहीं खाता था संयोग की बाद जूरी ने एक बार गोई को ससुराल भेज दिया जूरी कौन था उनका मालिक बैलो को क्या मालूँ वे क्यों भेजे जा रही है समझे मालिक ने हमें बेज दिया अपना यूँ बेचा जाना उन्हें अच्छा लगा या बुरा कौन जाने पर जूरी के साले गया को घर तक गोई ले जाने में दातों पसीना आ गया जूरी का साला कौन था गया नाम था उसका जिसकी घर वो बैल गये थे लेकिन उसको बैलो को ले जाने में उसको दातों पसीना आगया मतला पहुत ज़्यादा तकलीफ का सामना करना पड़ा पीछे से हाकता तो दोनों दाएं बाएं भागते पगिया पकड़ कर आगे से खीशता तो दोनों पीछे की और जोड लगाते मारता तो दोनों सींग नीचे करके हुंकारते अगर इश्वर ने उन्हें वानी दी होती तो जूरी से पूछते तुम हम गरीबों को क्यों निकाल रहे हो हमने तो तुम्हारी सेवा करने में कोई कसर नहीं उठा रखी यानि कि वो बैल सोच रहे हैं कि ये जो हमारा मालिक है हमें क्यों भेज रहा है किसी दूसरे के घर पर हमने तो इसकी पहुत सेवा की है अगर इतनी महनत से काम ने चलता था तो काम ले लेते और काम ले लेते वो सोच रहे हैं अगर हमने कम महनत की थी तो हमें हमसे और ज़्यादा काम ले लेते हमें तो तुम्हारी चाकरी में मर जाना कबूल था यानि कि हमें तुम्हारे पास रहना मंजूर था और चाहे कि हमें कितने भी मेहनत करनी पड़ती हमने कभी दाने चारे की शिकायत नहीं की तुमने जो कुछ खिलाया वहसीर जुका कर खा लिया फिर तुमने हमें इस जालिम के हाथ क्यों बेच दिया ये बात हीरा और मोती अपने मन ही मन में सोच रहे हैं जब गया उनको अपने घर पर ले जा रहा है तो रास्ते में हैं सारी बातें वो सोच रहे हैं संध्या समय दोनों बेल अपने नए स्थान पर पहुंचे शाम हो गई थी जब वो नए स्थान पर गए थे दिन भर के भूखे थे लेकिन जब नांद में लगाए गए तो एक ने भी उसमें मूँ ने डाला मतलब नांद होती है जिसमें चारा डालते हैं न वो खोर बोलते हैं जिसे आप दिल भारी हो रहा था जिसे उन्होंने अपना घर समझ रखा था वह आज उनसे छूट गया था यह नया घर नया गाउं नया आदमी उन्हें बेगानों से लगते थे दोनों ने अपनी मुख भाषा में सला की मतलब उन्होंने बिना बोले चुपचाप रह के आपस में सला मिलाई एक दूसरे को कनखियों से देखा मतलब जरोकों से देखा और लेट गए जब गाउं में सोता पढ़ गया मतलब बाढ आ जाना जब गाओं में सोता पड़ गया तो दोनों ने जोड मार कर पगहे तुड़ा डाले और घर की तरफ चले पगहे मतलब जिससे उन्हें बानते हैं जिससे गाएं को बानते हैं गाएं का कुटा होता है उसको बोलते हैं पगही घर की तरफ चले पगहे बहुत मजबूत थे अनुमान ने हो सकता था कि कोई बैल उन्हें तोड सकेगा पर इन दोनों में इस समय दूनी शक्ती आ गई थी एक एक जप्टे में रसियां तूट गई थी दोनों ने वहां से भागने के लिए सलाम सोरा किया कि हमें तो यहां से भाग जाना चाहिए क्यों भागना चाहिए क्योंकि वह सोच रहती है जो नया मालिक है यह हमें सही से नहीं रखेगा और हमें प्रिशान रखेगा इसलिए उन्होंने सोचा की हम यहां से भाग चलते हैं जूरी प्राते काल सो कर उठा तो देखा कि दोनों बैल चरनी पर खड़े हैं चरनी मतलब जहां चरने की जो घूमी होती है जहां पर बैल चरते हैं दोनों की गर्दरों में आधा आधा ग्राव लटक रहा है लटा ग्राव होता है फुद्देदारसी जो गाएं की गले में बांते हैं उसको बोलते हैं गुटने तक पाउं की चड़ से भरे हैं और दोनों की आँखों में विद्रोह मैसनेह जलक रहा है जूरी बैलों को देखकर सनेह से गदगद हो गया वो उनको देखकर परसन हो गया दोड कर उने गले लगा लिया प्रेमा लिंगन और जुम्बन का वहेद रिश्य बड़ा ही मनोहर था जब वो उनसे प्रेम कर रहा था वो नजारा बहुत ही अच्छा था घर और गाउं के लड़के जमा हो गए और तालियां बजा बजा कर उनका स्वागत करने लगे चाहिए यानि कि उनकी तारीफ का पत्र देना चाहिए कोई अपने घर से रोटियां लाया कोई गुड कोई चोकर और कोई भूसी एक बालक ने कहा ऐसे बैल किसी के पास ने होंगे दूसरे ने समर्तन किया इतनी दूर से दोनों अकेले चले आए क्योंकि उन्हों जो बैल थे वो अपने आप यूने रास्ता मालूम था अपने मालिक के घर का और वो वहाँ पर आ गए थे इसलिए ऐसा इनके बारे में कहा गया है तीसरा बोला बैल नहीं है वे उस जनम के आदमी है इसका परतिवाद करने का किसी का भी साहस नहीं हुआ मतलब इसका विरोध करने का किसी का भी साहस नहीं हुआ जूरी की इस्प्री ने बैलों के दौर पर देखा तो जल उठी बोली कैसे नमक हराम बैल है कि एक दिन वहाँ काम ने किया गया भाग खड़े हुए पाग कर आ गए हैं जूरी अपने बैलो पर ये है आकशेप मतलब ये है उनके उपर जो इलजाम लगा था वो इसको सुनने सका नमक हराम क्यों है चारा दाना ने दिया होगा तो क्या करते तो अब जूरी कह रहा है कि उन्होंने इसको खाना नहीं दिया होगा इनको अच्छा तो इसलिए ये आ गई होंगे इस्तरी ने रोब के साथ कहा बस तुम्हारी तुम ही तो बैलो को खिलाना जानते हो और तो सभी पानी पिला पिला कर रखते हैं जूरी ने चिड़ाया चारा मिलता तो क्यों भागते इस्तरी चिड़ी वो चिड़ गई इसलिए कि वे लोग तुम जैसे बुद्धों की तरह बैलो को सहलाते नहीं खिलाते हैं तो रगड़ कर जोते भी हैं यानि कि जो इस्तरी है जूरी की जो पत्नी है वो उनको कह रही है कि जो हमारे घरवाले लोग हैं जो इसको लेकर गए थे वो तुम्हारी तरह बैलो को प्यार से सहलाते नही हैं वो तक खिलाते हैं और जी भर कर उन से काम लेते हैं ये दोनों ठहरे काम चोर भाग निकले अब देखूं कहां से खली और चोकर मिलता है सूखे भूसे के सिवा कुछ ने दूंगी खाए चाए मरे वही हुआ मजूर को कड़ी ताकीद कर दी गई की बैलो को खाली सूखा भूसा दिया जाए यानि की ताकीद मतलब चेताव ने देना बैलो ने नान में मूँ डाला तो फीका फीका ने कोई चिकनाहट ने कोई रस क्या खाएं यानि कि उनको सूखी बुसी दे दी गई थी खाने के लिए आशा भरी आँखों से द्वार की और ताकने लगे जूरी ने मजूर से कहा थोड़ी सी खली क्यों नहीं डाल देता बे मालकिन मुझे मार ही डालेगी चुडा कर डाला ना दादा पीछे से तुम भी उनकी सी कहोगे दूसरे दिन जूरी का साला फिर आया एक बार तो ले गया था और ये बेल महां से वापिस आ गए थे अब वो दुबारा फिर आया दूसरे दिन जूरी का साला कौन था गया गया पैलो को ले चला अपके उसने दोनों को गाड़ी में जोता दो चार बार मोती ने गाड़ी को सड़क की खाई में गिराना चाहा पर हीरा ने संभाल लिया वह ज्यादा सहनसील था जो मोती था वो थोड़ा सा गुसे वाला था और हीरा थोड़ा सा नरम सभाव का था संध्याश में घर पहुंच कर उसने दोनों को मोटी रसियों में बांधा और कल की शरारत का मज़ा चखाया फिर वही सुखा भूसा डाल दिया अपने दोनों बैलों को खली चूनी सब कुछ दे दी दोनों बैलों का ऐसा अपमान कभी ने हुआ था जूरी उन्हें फूल की जड़ी से भी ने चूता था उसकी टिटकार होती है टिक टिक की आवाज पर दोनों उड़ने लगते थे यहां मार पड़ी आहत सम्मान की वे था तो थी ही उस पर मिला सूखा भूसा एक तो उनका अपमान हो रहा था उपर से उनको खाने के लिए भी नहीं मिल रहा था नांद की तरफ आखे तक ने उठाई यानि की जिसमें वो जो उनका अचारा डालते हैं उसकी तरफ उन्होंने देखा तक नहीं दूसरे दिन गया ने बैलो कोहल में जोता पर इन दोनों ने जैसे पाव ने उठाने की कसम खाली थी वहे मारते मारते ठक गया पर दोनों ने पाव ने उठाया एक बार जब उस निर्दई ने हीरा की नाक पर खूब डंडे जमाएं तो मोती का गुसा काबू के बाहर हो गया हल लेकर भागा हल रसी जुवा जोत सब तूट टाट कर ब्राबर हो गया गले में बड़ी बड़ी रसीया ने होती तो दोनों पकड़ाई में नहीं आते यानि की वो दुबारा फिर से भागने की कोशिश कर रहे थे हीरा ने मुख भाशा में कहा भागना व्यर्थ है मोती ने उत्तर दिया तुम्हारी तो इसने जान ही ले ली थी अब की बड़ी मार पड़ेगी पड़ने दो बैल का जनम लिया है तो मार से कहां तक पचेंगे गया दो आदमियों के साथ दोड़ा आ रहा है दोनों के हातों में लाठिया है मोती बोला कहो तो रिखा दू कुछ मजा मैं भी लाठी लेकर आ रहा है हीरा ने समझा है नहीं भाई खड़े हो जाओ मुझे मारेगा तो मैं भी एक दो को गिरा दूँगा नहीं हमारी जाती का यह धर्म नहीं है मोती दिल में एट कर रहेगा यानि की अपनी बात वो मन में ही सोचकर रहे गया गया आ पहुचा और दोनों को पकड़ कर ले चला कुसल हुई की उसने इस वक्त मार पीटने की नहीं तो मोती भी पलट पड़ता उसके तेवर देख कर गया और उसके सहायक समझ गए की इस वक्त टाल जाना ही मसलत है मतलब हितकारी है आज दोनों के सामने फिर वही सुखा भूसा लाया गया दोनों चुपचाप खड़े रहे घर के लोग भोजन करने लगे उस वक्त छोटी सी लड़की दो रोटियां लिए निकली और दोनों के मुहों में देकर चली गई वहाँ पर उनकी एक छोटी सी लड़की थी वो थोड़ा उनसे प्यार करती थी और उसने उन्हें दो रोटियां भी खिलाई उस एक रोटी से इनकी भूख तो क्या शान्त होती पर दोनों के हिर्दे को मानो भोजन मिल गया था यानि कि उसने जो रोटी खिलाई थी एक इतने बड़े बैलों के लिए एक रोटी वैसे तो परियाप नहीं थी लेकिन उसके साथ जो उनका प्यार था उससे उनका मन थोड़ा सान्त हो गया था ऐसे लगता था जैसे उनके दिल को भोजन मिल गया हो यहां भी किसी सज्जन कावास हैं लड़की भैरों की थी उसकी मा मर चुकी थी सोतेली माँ से मारती रहती थी इसलिए इन बैलों से उसे एक परकार की आत्मियता हो गई थी मतलब उससे अपना पन हो गया था दोनों दिन भर जोते जाते डंडे खाते अड़ते शाम को थान पर बान दिये जाते पश्मों को बानने की जगए होती है और रात को वहीं बालिका उन्हें दो रोटियां खिला जाती प्रेम के इस प्रसाद की यह बरकत थी कि दो गाल सुखा भूसा खा कर भी दोनों दुर्बल ने होते थे मगर दोनों की आँखों में रोम रोम में विद्रोहो भरा हुआ था एक तिन मोती ने मूख भाशा में कहा अब तो नहीं सहा जाता ही रा क्या करना चाते हो एक आद को सिंगों पर उठा कर फैक दूँगा लेकिन जानते हो वह प्यारी लड़की जो हमें रोटियां खिलाती है उसी की लड़की है जो इस घर का मालिक है यह बेचारी अनातने हो जाएगी तो मालकिन कोने फैक दूँग वही तो उस लड़की को मारती है लेकिन और जात पर सिंग चलाना मना है यह भूले जाते हो यानि कि उनके अंदर भी मुनश्य की तरह भावनाएं हैं सोचने समझने की शक्ती है तुम तो किसी तरह निकलने ही नहीं देते बताओ तुड़ा कर भाग चले हाँ यह मैं स्विकार करता हूँ लेकिन इतनी मोटी रसी तूटे की कैसे इसका एक उपाए है पहले रसी को थोड़ा सा चबाले फिर एक जटके में जाती है रात को जब बाली का रोटियां खिला कर चली गई दोनों रसीयां चबाने लगे पर मोटी रसी मूँ में नहीं आती थी बिचारे बार बार जोड़ लगा कर रह जाते सहसा घर का दुआर खुला और वही लड़की निकली दोनों सिर जुका कर उसका हाथ चाटने लगे दोनों की पूचे खड़ी हो गई उसने उनके माते से लाए और बोली खोले देती हूँ चुपके से भाग जाओ नहीं तो यहां लोग मार डालेंगे आज घर में सला हो रही है कि इनकी नाकों में नात डाल दी जाए उसने गराव खोल दिये जिसे उनको बानते हैं गाएं को पर दोनों चुपचाप खड़े रहे मौती ने अपनी भाशा में पूचा अब चलते क्यों नहीं हीरा ने कहा चलें तो लेकिन कल इस अनात पर आफ़त आ जाएगी क्योंकि ये लड़की हमें खोलेगी तो इसके घर वाले इससे पूछेंगे कि तुमने क्यों ऐसा किया सब इसी पर संदे करेंगे सहसा बाली का चिलाई दोनों फूफा वाले बैल भागे जा रहे हैं को पकरने चला वे दोनों भागे गया ने पीछा किया और भी तेज हुए गया ने शोर मचाया फिर गांग के कुछ आद्मियों को भी साथ लेने के लिए लोटा दोनों मित्रों को भागने का मुका मिल गया सीधे दोड़ते चले गए यहां तक कि मार्क का ग्यान ने रहा यानि कि जिस रास्ते से वो आए थे उन्हें यही नहीं पता लगा जिस प्रीचित मार्क से आए थे उसका यहां पता ने था नए नए गाउं मिलने लगे तब दोनों एक खेत के किनारे खड़े होकर सोचने लगे अब क्या करना चाहिए हीरा ने कहा मालूम होता है राहा भूल गए है मतलब रास्ता हम बटक गए हैं तुम भी बेता हासा भागे वही उसे मार गिराना था उसे मार गिराते तो दुनिया क्या कहती वह अपना धरम छोड़ दे लेकिन हम अपना धरम क्यों छोड़ें दोनों भूख से व्याकुल हो रहे थे खेट में मटर खड़ी थी चरने लगे रह रह कर आहट ले लेते थे कोई आता तो नहीं है जब पेट भर गया दोनों ने आजादी कानुभव किया तो मस्त होकर उचलने कुदने लगे पहले दोनों ने डकारली फिर जिंग मिलाए और एक दूसरे को ठेलने लगे मोती ने हीरा को कई कदम पीछे हटा दिया यहां तक की वैखाई में गिर गया तब उसे भी करोदाया संभल कर उठा और फिर मोती से मिल गया मोती ने देखा खेल में जगड़ा हुआ चाहता है तो किनारे हट गया अरे यह क्या कोई सांड ढोंकता चला आ रहा है मतलब बोलता हुआ आ रहा है हाँ सांड ही है वह सामने आ पहुँचा दोनों मित्र बगले जाक रहे हैं सांड पूरा हाथ ही है उसे भिरना जान से हाथ धोना है लेकिन ने भिरने पर भी जान बस्ती नहीं नजराती इन्हीं की तरफ आ भीरा है कितनी भ्यंकर सूरत है मोती ने मूख भाशा में कहा बुरे फसे जान बचेगी कोई उपाय सोचो हीरा ने चिंतित स्वर में कहा अपने खमंड में भूला हुआ हूँ आरजू विंती ने सुनेगा भाग क्यों ने चले भागना कायरता है तो फिर यहीं मरो बंदा तो नो दो ग्यारा होता है और जो दोड़ाए तो फिर कोई उपाए शोचो जल्द यह हमारा हाफ लेसन कंप्लीट हो गया है बाकी का हाफ कर रीड करेंगे इसका आप रीड कर लेना और इसके असाइनमेंट मैंने भेज़ दिये वो अपनी फेर नोटबुक में कर लेना थैंक यू